दसवीं कक्षा का दूसरा अध्याय पद मीरा द्वारा रचित है। इसमें पहला पद अगर हम देखें, हरि आप हरो जनरी भीर, द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर। भगत कारण रूप नरही धर्यो आप शरीर, बुड़तो गजराज राखियो काटी कुंजर पीर। दासी मीरा लाल गिरधर हरो मारी भीर। तो इसमें कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि कठिन शब्द कहे जाएंगे, जैसे कि हम देखते हैं पहले हरि, हरि को यहाँ पे ईश्वर कहा गया है। हरो, हरो का मतलब कहा गया है हरण करना, हर लेना। उसके बाद अगर हम देखें भीर, भीर का अर्थ होता है कष्ट। उसके बाद अगर हम देखें लाज, लाज का अर्थ होता है लज्जा। चीर, चीर का अर्थ होता है वस्त्र। भगत यानी भक्त। उसके बाद है नरहरि, नरहरि का मतलब नरसिंह जो रूप धरा था ईश्वर ने, उसके बारे में। शरीर का अर्थ होता है शरीर। गजराज का अर्थ होता है ऐरावत यानी हाथी, सॉरी हाथी। और कुंजर, कुंजर का अर्थ भी होता है हाथी। पीर का अर्थ होता है पीड़ा। म्याही का अर्थ होता है हमारी। तो अगर हम इसकी व्याख्या देखें तो व्याख्या कुछ इस प्रकार है। इस पद में कवित्री मीरा भगवान श्री कृष्ण के भक्त प्रेम का वर्णन करते हुए कहती हैं कि आप अपने भक्तों के सभी प्रकार के दुखों को हरने वाले हैं, अर्थात दुखों का नाश करने वाले हैं। मीरा उदाहरण देते हुए कहती हैं कि जिस तरह आपने द्रौपदी की इज्जत को बचाया और उसके साड़ी के कपड़े को बढ़ाते चले गए, जिस तरह आपने प्रहलाद को बचाने के लिए नरसिंह का शरीर धारण किया, जिस तरह आपने हाथियों के राजा इंद्र के वाहन ऐरावत हाथी को मगरमच्छ के चंगुल से बचाया था, हे कृष्ण, उसी तरह अपनी इस दासी अर्थात अपनी इस भक्त के सारे दुखों को हर लो, अर्थात सभी दुखों का नाश कर दो और मुझे अपने शरण में ले लो, मुझे अपना बना लो। तो पहले पद का अर्थ समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब हम देखते हैं दूसरा पद। दूसरा पद, श्याम माने चाकर राखो जी, गिरधारी लाला म्याने चाकर राखो जी। चाकर रहस्यूं बाग लगास्यूं, नित उठ दर्शन पास्यूं। विंध्या बिंद्रावन री कूंज गली में गोविंद लीला गास्यु, चाकरी में दसरन पास्यु सुम, सुमरन पास्यु खर्ची, भाव भक्ति जागीरी पास्यु तीनों बातियां सरसी। मोर मुकुट पीताम्बर सोहे गल बेजंती माला, बिन बिंद्रावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला। ऊंची ऊंची सॉरी ऊंचा ऊंचा महल बनाव बीच बीच राख्यूं बारी, सांवरियारा दर्शन पायूं पहर कुसुम्बी साड़ी। आधी रात प्रभु दर्शन दीजियो जम नाजी रे तीरा, मीरा रा प्रभु गिरधर नागर हिवड़ो घनो अंधेरा। तो इसमें कुछ हम कठिन शब्द देखेंगे। इसमें बहुत सारे ऐसे हैं शब्द हैं जो कि कठिन शब्द कहे जाएंगे। जैसे कि हम देखेंगे पहला माने। माने का अर्थ यहाँ होता है हमें। चाकर, चाकर का अर्थ होता है नौकर। राखो, राखो का अर्थ होता है रखना। रहस्यों का मतलब होता है रहकर। पास्यों का मतलब होता है पाऊंगी। जागीरी, जागीरी का मतलब होता है धन संपत्ति जो होती है उसे हम बोलते हैं जागीरी। उसके बाद हम देखेंगे धेनु। धेनु का मतलब होता है गाय। बनाओ मतलब बनाना। जमुना, उसके बाद और भी कुछ है जैसे जमुना जी। जमुना जी का मतलब यमुना, यमुना नदी। तीरा, तीरा का मतलब होता है किनारा। और हिवड़ो, हिवड़ो का अर्थ होता है हृदय। घन्यो मतलब बहुत ज्यादा। अंधेरा का मतलब अधीर, व्याकुल हो जाना और उसमें सब्र ना होना। तो इसकी अगर हम व्याख्या देखें तो कुछ इस प्रकार है। इस पद में कवयित्री मीरा श्री कृष्ण के प्रति अपनी भक्ति भावना को उजागर करते हुए कहती है कि हे कृष्ण, मुझे अपना नौकर बनाकर रख लो, अर्थात किसी भी तरह उनके नजदीक रहना चाहती है, फिर चाहे नौकर बनकर ही क्यों ना रहना पड़े। मीरा कहती हैं, नौकर बनकर मैं बगीचा लगाऊंगी ताकि सुबह उठकर रोज आपके दर्शन कर सकूं। मीरा कहती है, वृंदावन की संकरी गलियों में मैं अपने स्वामी की लीलाओं का बखान करूंगी। मीरा का मानना है कि नौकर बनने के तीन फायदे होंगे। पहला, उन्हें हमेशा कृष्ण के दर्शन होते होंगे, प्राप्त होंगे, हमेशा वो कृष्ण के पास रहेंगे, हमेशा उनके दर्शन पाएंगे।
दूसरा, उन्हें अपने प्रिय की याद नहीं सताएगी। और तीसरा, उनकी भाव भक्ति का साम्राज्य जो है वो बढ़ता ही जाएगा। मीरा श्री कृष्ण के रूप का बखान करते हुए कहती हैं, उन्होंने पीले वस्त्र धारण किए हैं और सर पर मोर पंखों का मुकुट विराजमान है और गले में बैजंती फूल की माला को धारण किया है। वृंदावन में गाय चराते हुए जब वह मोहन मुरली बजाते हैं तो सबका मन मोह लेते हैं। मीरा कहती हैं कि वे मैं महल के विशाल आंगन में फुलवारी लगाएंगी, बगीचे लगाएंगी और कुसुम्बी साड़ी पहनकर अपने प्रिय के दर्शन करेंगी, अर्थात श्री कृष्ण के दर्शन के लिए सात श्रृंगार करेंगी। मीरा कहती हैं कि हे मेरे प्रभु गिरधर स्वामी, मेरा मन आपके दर्शन के लिए इतना बेचैन है कि सुबह का इंतजार भी नहीं कर सकता। मीरा चाहती हैं कि श्री कृष्ण आधी रात को ही यमुना नदी के किनारे उन्हें दर्शन दे दें। तो ये था इन दोनों पंक्तियों का अर्थ। अब इसमें कुछ क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं और कुछ तो क्वेश्चन नंबर अगर हम देखें, भाषा अध्ययन का क्वेश्चन नंबर वन, इसमें उदाहरण उदाहरण के आधार पर पाठ में निम्नलिखित शब्दों का प्रचलित रूप लिखें। तो यहाँ पे इसके सारे रूप मैंने लिख दिए हैं, आप इन्हें लर्न कर लें। चीर का वस्त्र, धरियों का धारण, कुंजर का हाथी, वृंदावन का वृंदावन, रहस्यों का रहस्यों का मतलब रहेंगी, राखियों का मतलब रखना, बूढ़ता का मतलब डूबना, लगाशियों का मतलब लगाना, घना का मतलब बहुत, सरसी का मतलब अच्छी, हिवड़ा का मतलब हृदय, कुसुम्बी का मतलब केसरिया। केसरिया केसरिया। रहस्यों का मतलब रहे रहूंगी। इसके कुछ अर्थ थे। Thank you.